कभी औकात चेक करना हो तो बैंक बैलेंस चेक कर लेना।
जिंदगी अगर एक दरवाजा बंद कर देती है तो चार और खोल देती है। लेकिन हम आपको जिस शख्स के बारे में बताने जा रहे हैं उनके साथ भी कुछ ऐसा ही हुआ, जिन्होंने एक फ्लॉप हीरो से लेकर फिटनेस इन्फ्लुएंसर और फिर बिजनेसमैन का सफर कैसे तैयार किया, ये वाकई में हैरान करने वाला है। और अब ये जनाब इतना पैसा कमाते हैं कि इनकी लाइफस्टाइल को देखकर अच्छे अच्छे अमीर लोग भी हैरान हो जाते हैं। जी हाँ, आपने बिल्कुल सही समझा, हम एक्टर से फिटनेस किंग बने sahil khan की बात कर रहे हैं। और आज की इस वीडियो में हम आपको ये दिखाने वाले हैं कि sahil khan अपनी करोड़ों की दौलत किस तरह कमाते हैं और उसे किन किन चीजों पर खर्च करते हैं। अगर आप भी हमारी तरह अर्ली टू थाउजेंड की फिल्में देखना पसंद करते हैं तो आपको एक्सक्यूज मी और स्टाइल जैसी कॉमेडी फिल्में तो याद ही होंगी, जिसमें शर्मन जोशी और sahil khan की जोड़ी ने सिनेमा घरों में धूम मचाकर रख दी थी। ये दोनों ही हीरो जब अपनी जुगलबंदी से लोगों को हंसाते थे तो दर्शकों को काफी मजा आता था। और इन्हीं फिल्मों के बाद शर्मन जोशी की गाड़ी चल पड़ी और उन्होंने कई सारी धमाकेदार फिल्मों में अपना शानदार अभिनय दिखाया और लोगों को अपना दीवाना बना दिया। लेकिन जब बात sahil khan की आती है तो इन दोनों फिल्मों के बाद इन्हें किसी भी फिल्म में खास पहचान नहीं मिली। पर फिल्म में पहचान नहीं मिली तो क्या हुआ, इन्होंने असल जिंदगी में ऐसा मुकाम हासिल किया कि अच्छे अच्छे बॉलीवुड स्टार भी इनकी पॉपुलैरिटी के आगे घुटने टेकते हैं। दोस्तों, sahil khan का जन्म कोलकाता में पांच नवंबर उन्नीस सौ छिहत्तर में हुआ था। अपना बचपन कोलकाता में बिताने के बाद sahil khan उस समय के लिए दिल्ली आ गए, लेकिन इन्हें दिल्ली की हवा कुछ पसंद नहीं आई और उस वक्त जवानी के जोश में इन्हें फैशन इंडस्ट्री का भी काफी चस्का चढ़ गया। इसी वजह से इन्होंने अपने सपने पूरे करने के लिए मुंबई का रुख किया। वैसे sahil khan को शुरुआत से फिटनेस और बॉडी बिल्डिंग का शौक था और इनकी पर्सनैलिटी भी थी बड़ी जबरदस्त, जिसको देखते हुए इन्हें सबसे पहले स्टीरियो नेशन के म्यूजिक वीडियो नाचेंगे सारी रात में काम करने का मौका मिला। हालांकि इस म्यूजिक वीडियो से इन्हें इतनी ज्यादा पहचान नहीं मिली, पर नए एक्टर एक्ट्रेस को काम देने वाले एन चंद्रा ने जब इन्हें अपनी फिल्म स्टाइल में लीड रोल के लिए साइन किया और फिल्म बॉक्स ऑफिस पर जितनी ज्यादा सफल रही है ये तो हम आपको बताने की आवश्यकता नहीं समझते, क्योंकि अपनी पहली फिल्म में इन्होंने दर्शकों के बीच अपनी खास जगह बना ली थी। पर जैसा कि हमने आपको बताया, इस फिल्म के बाद शर्मन जोशी तो हिट हीरो साबित हुए, लेकिन sahil khan को धीरे धीरे फ्लॉप हीरो की कैटेगरी में शामिल किया गया। दोस्तों, sahil khan ने अपने पूरे फिल्मी करियर में स्टाइल के अलावा यही है जिंदगी, डबल क्लास और अलादीन सहित कुल मिलाकर सात फिल्मों में काम किया। परंतु कभी इनकी फिल्मों की कहानी कमजोर निकल जाती तो कभी किसी और परेशानी से इनकी फिल्में बॉक्स ऑफिस पर कमाल नहीं दिखा पा रही थी जो उसे दिखाना चाहिए था।
इसी वजह से धीरे धीरे इनका फिल्मी करियर पानी में डले वजनदार पत्थर की तरह डूबने लगा और दो हज़ार तेरह में श्रृंगार फिल्म में काम करने के बाद इन्होंने फिल्मी दुनिया को टाटा बाय बाय कह दिया। लेकिन इनका फिल्मी करियर जब खत्म हुआ तो इनकी जिंदगी ने असली ट्रैक पकड़ा और ये अपने दिमाग और मेहनत की वजह से लगातार आगे बढ़ते चले गए, जिसका नतीजा है कि आज ये जहां कहीं भी जाते हैं लोगों की भीड़ इन्हें अपने आप ही फॉलो करने लगती है। क्योंकि ये बॉलीवुड स्टार भले ही ना हो, लेकिन फिटनेस की दुनिया का वो चमकता सितारा है जिसकी तरह हर एक बॉडी बिल्डर चमकना चाहता है। तभी तो आज ये करोड़ों के मालिक हैं। अब आप सोच रहे होंगे कि फ्लॉप एक्टर होते हुए भी ये इतने अमीर कैसे बन गए। सबसे पहले हम आपको sahil khan की दौलत के बारे में बताते हैं, क्योंकि ये पूरे पांच मिलियन डॉलर्स यानी कि छत्तीस करोड़ के मालिक हैं। और तो और इनके पास कई सारी महंगी गाड़ियां भी हैं, जिनमें अट्ठासी लाख की Mercedes Benz G L S three five zero D और एक करोड़ अड़तीस लाख की B M W seven five zero L I भी शामिल है। अब अगर हम इनके घर की बात करें तो गोवा में एक रिजॉर्ट के साथ साथ इनका मुंबई के आलीशान टावर में एक बड़ा सा फ्लैट भी है। दोस्तों, दुनिया के हर कोने में पार्टी करने वाले sahil khan को इंस्टाग्राम पर लाखों लोग फॉलो करते हैं और जब बात इनकी फिटनेस की आती है तो शायद ही कोई ऐसा भारतीय बॉडी बिल्डर होगा जो sahil khan की जबरदस्त बॉडी का कायल ना हो। अगर हम sahil khan के अवार्ड अचीवमेंट की बात करें तो इन्हें शेरू क्लासिक की तरफ से फिटनेस आइकॉन और राजीव गांधी फाउंडेशन की तरफ से india fitnes icon का अवार्ड मिल चुका है। इसके अलावा साल दो हज़ार उन्नीस में इन्होंने यूथ आइकॉन फिटनेस के लिए दादा साहेब फाल्के अवार्ड भी अपने नाम किया और साहिल फिट फैक्टर इंडिया के जज भी रह चुके हैं। वैसे दोस्तों, sahil khan ने यूट्यूब इंडस्ट्री में भी काफ़ी धूम मचा रखी है, क्योंकि इनके यूट्यूब चैनल पर इस समय दो पॉइंट पाँच मिलियन सब्सक्राइबर्स हैं। पर ये सब चीज़ें तो ग्लैमर वगैरह के लिए अच्छी हैं। अगर हम इनकी रियल इनकम की बात करें तो दो हज़ार सोलह में इन्होंने भारत का पहला ओपन एयर बीच खोला था, जिसका नाम मसल एंड बीच जिम है। गोवा के बागा बीच पर मौजूद इस जिम की सबसे खास बात यह है कि ये सीनियर सिटीजन और फिजिकली चैलेंज्ड लोगों के लिए इसकी मेंबरशिप बिल्कुल फ्री है। दोस्तों, इनके इस जिम वाले बिजनेस से काफ़ी फायदा हुआ, इसलिए इन्होंने इसके और भी ब्रांचेस खोले। इसके अलावा sahil khan के और भी कई सारे बिजनेस हैं, जिसमें सबसे पहले इनकी एक मिनरल वाटर की कंपनी है जिसका नाम हंक वाटर है। इसके अलावा दोस्तों, साहिल बिग मसल्स न्यूट्रिशन के ब्रांड एम्बेसडर और एक्सक्लूसिव डायरेक्टर भी हैं। साल दो हज़ार सत्रह में इन्होंने दुनिया का पहला रियल मिक्स नाम का anti doping six pack energy drink launch किया है और इनके इस लॉन्च में जेफ सीड जैसे इंटरनेशनल फिटनेस स्टार के साथ मिस्टर ओलंपिया रह चुके रॉली विंकलार भी आए थे। और अगर हम लेटेस्ट बात करें तो sahil khan ने क्रिसमस के मौके पर प्री वर्कआउट लॉन्च किया है, जिसका इस्तेमाल लोग वर्कआउट से पहले एनर्जी पाने के लिए कर सकते हैं। पर दोस्तों, इनकी जिंदगी बाहर से जितनी चकाचौंध से भरी हुई है, अंदर उतना ही ज्यादा सन्नाटा पसरा है, क्योंकि इक्कीस सितंबर दो हज़ार चार को इन्होंने अपनी गर्लफ्रेंड निगार खान से शादी की, पर इनकी शादी एक साल भी नहीं चली। जुलाई दो हज़ार पाँच में इन दोनों ने अलग होने का फैसला कर लिया। पर इनके अलग होने का क्या कारण था, वो भी हम आगे आपको बताएंगे। हाँ, ये बात जरूर है कि अपने इस शादी के बाद sahil khan ने दोबारा कभी शादी नहीं की, पर ऐसा बिल्कुल नहीं है कि इनकी लाइफ में कंट्रोवर्सी खत्म हो गई, क्योंकि यहीं से इनकी सारी कंट्रोवर्सी शुरू हुई थी। क्योंकि इसके बाद साहिल चर्चा में तब आए जब इनका नाम टाइगर श्रॉफ की मां और जैकी श्रॉफ की बीवी आयशा श्रॉफ के साथ जुड़ा। असल में दोस्तों, sahil khan और आयशा श्रॉफ बिजनेस पार्टनर थे। इन्होंने साथ में मिलकर एक फिल्म प्रोडक्शन कंपनी शुरू की थी और इस प्रोडक्शन हाउस के लिए इन्होंने फिल्म भी प्लान कर ली थी जिसका नाम रानी रखा जाना था। और इस फिल्म में बिपाशा बसु और प्रियंका चोपड़ा को लीड एक्ट्रेस के तौर पर साइन भी करवाने की सोची जा रही थी, पर किसी कारण से ये इनका आइडिया काम नहीं किया और फिल्म नहीं बन पाई। अब प्रोडक्शन का काम खराब हो जाने के बाद साहिल ने साइबर सिक्योरिटी फर्म का आईडी आयशा को दे दिया, जिसके बाद इन दोनों ने साथ मिलकर साइबर इंटेल प्राइवेट लिमिटेड नाम की एक साइबर सिक्योरिटी कंपनी खोली। पर अफसोस ये कंपनी भी नहीं चली, जिसकी वजह से आयशा ने sahil khan के ऊपर पांच करोड़ हड़पने का केस दर्ज करवाया। और जब ये केस कोर्ट में गया तो बॉलीवुड की दुनिया की सारी गंदगी बाहर आने लगी, क्योंकि जब आयशा ने घपले की बात की तो साहिल ने कोर्ट के सामने ये बात साफ कर दी कि यहाँ कोई घपले का मामला नहीं है, बल्कि जिन पैसों की आयशा बात कर रही है वो पैसा खुद आयशा ने घूमने फिरने में खर्च किए हैं, क्योंकि ये दोनों पिछले कई सालों से रिलेशनशिप में थे। और जब रिलेशनशिप वाली बात सामने आई तो हर कोई हक्का बक्का रह गया। पर सबसे बुरी गंदगी तो तब मची जब आयशा ने यह बोला कि मैं साहिल के साथ रिलेशनशिप में रह ही नहीं सकती हूँ क्योंकि वो गे हैं। और दोस्तों, हम आपको बता दें, sahil khan की वाइफ ने भी इन पर यही आरोप लगाया था। अब जब sahil khan के ऊपर गे होने का आरोप लग चुका था तो वो भी चुप बैठने वाले नहीं थे, क्योंकि ये दो दो बार हो चुका था और ये इमेज इनको बिल्कुल भी नहीं चाहिए थी। इसी वजह से ये दो दो बार गे होने का आरोप अपने ऊपर लगने के बाद sahil khan ने अपनी चुप्पी तोड़ते हुए अपनी और आयशा की इंटीमेट फोटो कोर्ट के सामने पेश कर दी, जिसके बाद सब कुछ साफ हो गया। अब जाहिर सी बात है कि sahil khan के इस कदम के बाद आयशा के पास कोई जवाब नहीं था, इसलिए सन दो हज़ार पंद्रह में आयशा ने अपना केस वापस ले लिया और उसके बाद कभी भी sahil khan ने इस केस के बारे में बात नहीं की। हालांकि इसके बाद भी इनकी लाइफ से कंट्रोवर्सी का शब्द नहीं हटा, क्योंकि जब सुशांत सिंह राजपूत की मौत हुई तो हर कोई इंडस्ट्री में अपने साथ हुई नाइंसाफी के बारे में बता रहा था और तभी sahil khan ने भी ये बताया कि कैसे सलमान खान ने इनके लिए इंडस्ट्री में काम करने में मुश्किलें खड़ी की, क्योंकि सलमान खान चाहते थे कि sahil khan इनके शो बिग बॉस में आए, पर जब इन्होंने इसके लिए मना कर दिया तो sahil khan से सलमान खान गुस्सा हो गए और सभी से इन्हें काम देने के लिए मना कर दिया। अब हमें नहीं पता कि इस चीज़ में कितनी सच्चाई है और कितनी नहीं, पर एक चीज़ तो हमें पता है कि sahil khan ने तमाम मुश्किलों के बावजूद अपने लिए कामयाबी का रास्ता खुद बनाया और आज ये किसी भी बॉलीवुड स्टार से कम बेहतरीन लाइफस्टाइल नहीं जीते, जो कि ये बात साबित करता है कि अगर आपको कामयाब होना है तो आप होकर ही रहेंगे, फिर चाहे दुनिया आपको नीचा दिखाने में क्यों ना लगी रहे, आपकी कामयाबी आपसे कोई नहीं छीन सकता। तो दोस्तों, उम्मीद है आपको sahil khan और इनकी ज़िंदगी के बारे में जानकर काफ़ी अच्छा लगा होगा। अगर हाँ तो आपका इनके बारे में क्या कहना है हमें कमेंट करके ज़रूर बताइए और इसी तरह के इंटरेस्टिंग वीडियोस को लगातार देखते रहने के लिए अपने होस्ट और दोस्त सैम के इस चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। धन्यवाद।